एल यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जिसकी वजह से भारत और चाइना के बीच में लगातार बॉर्डर टेंशन बनी रहती है। हाल ही में कुछ ही समय पहले भारत और चीन के बीच में इसी बॉर्डर इश्यू की वजह से आर्मी आमने सामने थी और एज यूजुअल भारतीय जवानों ने चीनियों के सर पे डंडा मार मार के भगाया। ऐसे में अगर बॉर्डर टेंशन ऐसे ही लगे रहे तो युद्ध के हालात को बिल्कुल भी नकारा नहीं जा सकता। और एल वही जगह है जहां पे कि 1962 में भारत और चीन के बीच में युद्ध हो चुका है। ऐसे में चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं कि भारत और चीन के बीच में दोबारा भी युद्ध हो। अगर युद्ध होता है तो हमें पता होना चाहिए कि भारत के पास कितनी ताकत है और वो चाइना के सामने कहां खड़ा होता है। इसी वजह से आज के इस video में मैं आपको भारतीय नेवी और Chinese Navy को कंपेयर करके बताऊंगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे अगर दोनों के बीच में वॉर हो रहा है तो नेवी का क्या काम और इस video में कंपेयर नेवी का क्यों किया जा रहा है। इसका आंसर आपको आगे video में मिल जाएगा, इसीलिए इस video को लास्ट तक जरूर देखना। 1962 में जो वॉर हुआ था वो हुआ था अक्साई चीन में और इसी का नतीजा आज ये निकला है कि भारत के हाथ से अक्साई चीन निकल चुका है। इसी वजह से भारत को भी ये परेशानी आ रही है कि अगर उसी जगह दोबारा वॉर होता है तो भारत की तरफ एक खड़ी चढ़ाई है जो कि भारत को एक बहुत ही ज्यादा नेगेटिव पोजीशन प्रोवाइड करता है और इसी के ऑपोजिट चाइना के पास एक अच्छी एडवांटेज रहेगा। दूसरी तरफ भारत के लिए ये भी परेशानी आ सकती है कि पाकिस्तान पीछे से हमला कर सकता है। ऐसे में अगर वहां पे युद्ध होता है तो भारत कंप्लीटली बैकफुट में आ जाएगा। लेकिन जियो पॉलिटिशियंस का यह कहना है कि अगर भारत और चीन के बीच में दोबारा युद्ध होता है तो इस बार वो एलएसी के एरिया में नहीं होगा, क्योंकि वहां पे पड़ती है भारी ठंड और चाइना के लोग उस ठंड से एक्वेंटेड नहीं है। और दूसरा रीजन ये आता है कि एलएसी बहुत ही हाई एल्टीट्यूड पे है, जिसकी वजह से चाइना के एयरफोर्स का ताकत आधी हो जाएगी। ऐसे में चाइना उस एरिया में वॉर लड़ना प्रिफर नहीं करेगा। ऐसे में अगर वॉर होता है तो वो होगा Indian ocean में। और यही एक रीजन है कि इस video में भारतीय नेवी और Chinese Navy को कंपेयर किया गया है। अगर हम भारतीय नेवी और Chinese Navy को कंपेयर करें तो ये पता चलता है कि भारत के पास दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, दूसरी तरफ चाइना के पास तीन। और अगर हम पनडुब्बी की बात करें तो भारत के पास महज सोलह पनडुब्बी हैं, दूसरी तरफ चाइना के पास अठहत्तर, जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा हैं। इसी के साथ भारत के पास अठारह DDG guided missile destroyer है, दूसरी तरफ चाइना के पास बीस। और अगर हम चाइना और भारत के बीच में नेवी की रैंकिंग करें तो दुनिया में चाइना की नेवी सेकेंड पोजीशन पे आती है और भारत की सातवीं। ऐसे में आंकड़ों के हिसाब से भारत तो कई पीछे दिखाई पड़ता है, लेकिन हकीकत कुछ और ही है। इस वॉर में जो सबसे ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करने वाला है वो है ज्योग्राफी। भारत और चाइना के बीच में चाइना को ज्यादा एग्रेसिव माना जाता है। ऐसे में ये माना जा सकता है कि भारत और चाइना के बीच में जो युद्ध होगा उसकी शुरुआत चाइना करेगा। दूसरी तरफ भारत का तो नो फर्स्ट अटैक पॉलिसी भी है।
ऐसे में चाइना जैसे ही Indian ocean में एंटर करता है, भारत के पास geographical advantage आना शुरू हो जाता है। चाइना को Indian ocean में एंटर करने के लिए बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड रूट्स को फॉलो करना होगा और इसी कॉम्प्लिकेटेड रूट की वजह से चाइना की शिप्स को रिफ्यूलिंग और फूड पहुंचाने के लिए बहुत ज्यादा तकलीफें आएंगी। दूसरी तरफ भारत के पास ऐसी कोई भी परेशानी नहीं होगी और इसी वजह से भारत के शिप्स या कह सकते हैं भारत के नेवी अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगी। भारत के पास जो दूसरा geographical advantage है वो होगा मलक्का स्ट्रेट। मलक्का स्ट्रेट का कंट्रोल भारत के हाथ में होने से चाइना को बहुत ज्यादा परेशानी हो सकती है, क्योंकि वो ही चाइना का दुखती नस है और भारत जब चाहे उसको दबा सकता है। ऐसे में मलक्का स्ट्रेट से भारत अपनी आर्मी को एक्टिवेट कर सकता है, दूसरी तरफ चाइना को अपनी नेवी से ही लड़ना होगा। इसी के साथ जो तीसरा क्रूशियल रोल प्ले कर सकता है वो होगा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। उस आइलैंड पे भारत अपना आर्मी बिठा सकता है, अपना कैंप बिठा सकता है और अपने रेडार्स भी लगा सकता है। इसी वजह से भारतीय सरकार ने अंडमान और निकोबार में डेवलपमेंट भी शुरू कर दी है। इसी के साथ भारत के पास जो सबसे बड़ा बेनिफिट होगा वो होगा चाइना के पास जापान स्थित है और चाइना और जापान की बिल्कुल भी नहीं बनती। ऐसे में इस वॉर का फायदा यूएसए भी पीछे से ले सकता है। ऐसे में चाइना को टू फ्रंट वॉर के लिए रेडी रहना होगा। अब जो आखिरी बेनिफिट होगा भारत को वो होगा भारत अपनी एरिया में लड़ेगा, दूसरी तरफ चाइना दूर से भारत पे अटैक करने Indian ocean में घुसने वाला है। ऐसे में भारत अपनी पूरी इंटेंसिटी के साथ वॉर लड़ सकता है, दूसरी तरफ चाइना वो नहीं कर सकता। और अगर पीछे से पाकिस्तान अटैक करता है तो उसके लिए भारत के पास अपनी आर्मी तो रेडी रहेगी, लेकिन अगर यूएसए अटैक करता है तो चाइना को अपनी नेवी से ही लड़ना होगा। ऐसे में चाइना की नेवी को टू फ्रंट वॉर एक साथ लड़ना पड़ेगा, जो कि भारत को एक सिग्निफिकेंट एडवांटेज देगा। अब आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, अगर भारत और चीन के बीच में दोबारा युद्ध होता है तो कौन से और फैक्टर्स हैं जो कि इसको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। और अगर आपको ये video पसंद आता है तो इस video को लाइक जरूर करना और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।